एक बार फिर से आप सबों को Ideal defence academy में स्वागत है। आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर बात करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपका पेट दर्द करता है रनिंग टाइम या रनिंग के बाद, तो ये कैसे ठीक हो सकता है और क्या गलती है जिसकी वजह से आपका पेट दर्द कर रहा है, तो आज इसी के ऊपर पूरे डिटेल में हम लोग आपस में शेयर करेंगे, तो video के आखिरी तक बने रहें। सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूं कि रनिंग करते समय अगर आपका साइड कोर या पेट में दर्द करता है तो ये दर्द करने के पीछे मेन रीजन है आप कुछ ऐसी गलती करते हैं जिसकी वजह से आपका पेट दर्द करता है। वैसे मैंने पिछली video में आपको बताया था कि आपका अगर पेट दर्द करता है तो आपको कौन कौन से एक्सरसाइज करने थे, तो उस video पे बहुत ज़्यादा प्यार भी आया और कुछ COMMENTS भी आए थे कि सर इस एक्सरसाइज को करने के बाद भी मेरा पेट दर्द या साइड कोर सही नहीं हो रहा है। तो आज मैं आपको एक्सरसाइज नहीं बल्कि आज मैं आपको कुछ सीक्रेट बातें बताने वाला हूं और किन किन बातों का आप गलती करते हैं जिसकी वजह से आपका पेट दर्द करता है, तो वो गलती आपको नहीं करना है। तो आज इसी के ऊपर बात करते हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि रनिंग टाइम अगर आपका पेट दर्द करता है तो ये आप मान ले कि आपके शरीर के अंदर, आपके फेफड़े के अंदर जितनी सांस का रिक्वायरमेंट है, ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट है, उतना नहीं पहुंच पा रहा है, इसकी वजह से दर्द करते हैं। दरअसल होता यह है कि एक नॉर्मल व्यक्ति चलता है, उसकी जो सांस की रिक्वायरमेंट होती है वो कम होती है, लेकिन जो एक रनिंग करता है उसको ज़्यादा होता है और जितना ही आप स्पीड रनिंग करेंगे उसके हिसाब से आपका जो है सांस ज़्यादा आपके अंदर जाना चाहिए, ठीक है। तो होता यह है कि कुछ लोग मुंह से सांस लेते हैं, तो सबसे पहली बात तो यह है कि अगर आप मुंह से सांस लेते हैं तो इससे क्या होता है, एक तो डस्ट आपके अंदर बहुत ज़्यादा आता है और दूसरी बात है कि सांस लेते लेते आपका मुंह सूख जाता है, जिसकी वजह से प्रॉपर आप जो है सांस नहीं ले पाते हैं और आपके फेफड़े जो है सूखने लगते हैं, राइट। तो जब भी आपको रनिंग टाइम सांस लेना है तो आपको नाक से लेना है और मुँह से छोड़ना है, इस चीज़ पर आपको विशेष ध्यान रखना है, राइट। अब जो दूसरी बात है वो ये है कि रनिंग से पाँच घंटा पहले आप भोजन करें, ठीक है, क्योंकि होता यह है कि जब आप दवा के भोजन और फुल डाइट ले लेते हैं और फिर आप एक दो घंटा बाद रनिंग करने जाते हैं तो आपका खाना जो है सही से पचता नहीं है, डाइजेस्ट नहीं होता है, जिसकी वजह से आपका जो है पेट दर्द करता है। तो इस चीज़ पर भी आपको ध्यान रखना है, इसलिए रनिंग से पाँच घंटा पहले ही आप भोजन कर लें। अब जो तीसरी बात है कि रनिंग करते समय अगर आपका पेट दर्द कर रहा है तो वो ये है कि आपका पेट में एक्स्ट्रा चर्बी है, ठीक है, फैट है, आपका पेट टाइट नहीं है, इसकी वजह से भी दर्द करता है। और क्या होता है कि जब आप रनिंग करते हैं तो पेट दर्द तो कम, साइड कोर आपका ज्यादा दर्द करता है। इसलिए मैं अक्सर video में बताता हूं कि अगर आप रनिंग करना चाहते हैं तो रनिंग आप करें, लेकिन रनिंग के साथ में एक्सरसाइज आप बिल्कुल दबा के करें।
हाँ, रनिंग से पहले आप थोड़ी सी वार्म अप स्ट्रेच कर ले, लेकिन रनिंग के बाद जो है आप पूरा एक्सरसाइज करें। इससे क्या होता है कि आपका शरीर पूरा गर्म रहता है और आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपका शरीर जो है एक्सरसाइज से आपका शरीर धीरे धीरे टाइट हो जाता है। आपका जो है शरीर जो है समझने बुझने लगता है कि आप जो है कि आपको करना क्या है, इसलिए आप एक्सरसाइज ज़्यादातर। और तीसरी बात पर जो आपको मेन ध्यान रखना है वो ये रखना है कि आप जो है सो जब रनिंग कर रहे हैं तो अगर आप स्पीड तुरंत पकड़ते हैं तो इससे भी पेट दर्द करता है, इसलिए शुरुआती टाइम में थोड़ा सा आपको नॉर्मल लेना है, फिर आपको धीरे धीरे स्पीड बढ़ाना है। और अगर आपका पेट दर्द कर रहा है तो जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जिस साइड में आपका पेट दर्द कर रहा है, मान लेते हैं कि आपका जो है राइट कोर में दर्द कर रहा है, ठीक है, तो आपको अपने हाथों की ये उंगली को ऐसे करके और ये चारों उंगली से दबा लेना है, राइट। और अगर लेफ्ट में कर रहा है तो लेफ्ट हैंड को ऐसे करके ऐसे दबा लेना है, और अगर दोनों दर्द कर रहा है तो दोनों दबा के आप दौड़ेंगे। जी हाँ, ये मैं गारंटी कहता हूँ, ये एकदम बिल्कुल प्रैक्टिकल किया हुआ है कि अगर आप ऐसा करेंगे तो कुछ ही कदमों में दस पंद्रह कदम, बीस कदम या थोड़ा दूर आप चलेंगे तो आप देखेंगे आपका जो दर्द है वो साइड कोर वाला काफ़ी कम हो जाएगा, राइट। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है और आप इसे एक एक बार फॉलो करके देखें। डेफिनेटली मैं ये कह सकता हूं कि अगर आपका साइड कोर में दर्द कर रहा है तो ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर पेट दर्द कर रहा है तो आपको पेट की एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। जो सिक्स पैक ऐप का जो एक्सरसाइज है वो करते हैं, वो भी मेरा चैनल पर वीडियो पड़ा है, आप वहां से जाके देखें और इस एक्सरसाइज को आप करें। डेफिनेटली आपका जो ये ये प्रॉब्लम है पेट दर्द और साइड कोर वाला, ये तो हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं कभी नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप हमसे पर्सनली संपर्क बनाना चाहते हैं तो आप मेरे इंस्टाग्राम आइडियल पांडे पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां मुझे डायरेक्ट आप डी एम भेज सकते हैं, मैं आपका तुरंत रिप्लाई करूंगा, है ना। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।